So hello everyone Vipul Limited के क्वार्टर वन के रिजल्ट आ चुके हैं। एंड गाइस कंपनी आपको कोई डिविडेंड प्रोवाइड नहीं कर रही है। आगे बात करूं यहाँ पे मैं, ये जो अमाउंट है ये लाख में, ओके। बात करें यहाँ पे टोटल रेवेन्यू टोटल इनकम की, आप देखेंगे ईयरली बेसिस में ये 820 से 1854 हुई है, मतलब इंक्रीज हुई है। लेकिन क्वार्टरली बेसिस में आप देखेंगे ये 24,969 से 1854 हुई है इनकी total revenue total income. So yearly basis में तो सही रहा, लेकिन क्वार्टरली बेसिस में इनका रेवेन्यू अच्छा जनरेट नहीं हुआ। आगे टोटल एक्सपेंसेस खर्चे भी देखेंगे आप, 2352 से ये डिक्रीज हुए हैं, 1677 हुए हैं। क्वार्टरली बेसिस में भी 1783 से खर्चे इनके 1677 हुए हैं। सो ओवरऑल खर्चे इनके क्वार्टरली बेसिस में एंड ईयरली बेसिस में डिक्रीज हुए हैं। आगे बात करूं मैं टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम की, आप देखेंगे पिछले साल कंपनी 1531 के लॉस में थी, बट नाउ 180 के प्रॉफिट में है। मतलब क्वार्टरली बेसिस ईयरली बेसिस में तो गाइज यहाँ पे सही रहे रिजल्ट, लेकिन क्वार्टरली बेसिस में ये 20,000 प्रॉफिट से इनका 180 का ही प्रॉफिट जनरेट हुआ है। सो ओवरऑल रिजल्ट इनके वैसे ईयरली बेसिस में सही रहे, लेकिन क्वार्टरली बेसिस में बेकार रहे। अर्निंग पर शेयर भी आप देखेंगे ईयरली बेसिस में ये पॉजिटिव हुआ है, 1.28 नेगेटिव से 0.15 पॉजिटिव हुआ है ईयरली बेसिस में। एंड क्वार्टरली बेसिस में ये 16 से 0.15 हुआ है, मतलब डिक्रीज हुआ है। सो ओवरऑल रिजल्ट इनके ठीक ठाक रहे। ईयरली बेसिस में तो यहाँ पे इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है। दैट्स वाई आप वैसे देख रहे हैं इस शेयर में गिरावट हुई है अभी, क्योंकि यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस में रिजल्ट ज़्यादा अच्छे नहीं रहे। So at your own risk आप लोग इसे होल्ड रखिए। वैसे कुछ टाइम में ये आपको थोड़ा आउटट्रेंड मूवमेंट दिखा सकता है।